पंजाब उनीशो संदाली यानी वंड़तो पहला दा पंजाब उस पंजाब दी संची एसेंबली के हो जाई सी आकर उस दे अंदर कारवाई किस तरह चल दी सी इतिहास देस भेश कीमती पन्यनू फ्रोलन दी कोशिश कीती है पंजाब दे वेतमांते ही सरदार मनप्री सिंग बादल हो राने मनप्री बादल हो ने साथ दे राने आने बादसा पत्यास दा बेश कीमती पन्यात उसी फ्रोलन दी कोशिश कीती है जो दे इस पन्यनू फ्रोलिया तब रिच्यों की कोई निकल रह और इस नूई फ्रोलन दी मन चला सकता थो हई अज तो कोई तेई- दियां डिबेट्स होई हैं, स्वाल किस तरह पुछने हैं, रेजिलूशन के में लेके होने हैं, असेम्बली दे विछ बहस ता की तौर तरीक है, और मैं क्योंकि सारा रिकार्ड जड़ा परोल रहा सी कि मैं तो पहला जड़े सड़े बुजर्ग हो गुजरे हैं, वो किस तरह गाल बात कर दे सी, तो उनीस सो संताली तो लेके रिकार्ड जड़ा है, वुदानसाबादी असेम्बली जड़ा है, फिर एक दिन बैठे बैठे नुए भी आया कि संताली तो पहला असेम्बली जड़ी पंजाब दी सी, वो किस किसम दी सी, और थोड़े सुन ना लेनों में दसना चाहना है कि उनीस सो संती तो लेके उनीस सो संताली चे पंजाब चेलेक्शन होए, एमले बने और खिजर टिवाना, सिकंदर हयात खान, चीफ मिनिस्टर रंदे सी पंजाब दे, सर छोटू राम, एन अदी यूनिनिस पार्टी होंदी सी, कांग्रिस पार्टी सी, काल कर्मेंड अप पंजाब पाकिस्तन पाकिस्तन पंजाब से, उसी उनने नाल भी खटों खताब कीता की ची साथ्व को ले रिकार्ड मुकeं मुकंबल नहीं इए, संती तो लेके संताली तक दा तो सी रिकार्ड शे तो इसी सैनु बराय हमेर बानिह तो सी ये मुकंमल तो उन्ना ने सानु एक किसम दा जवाब देता और क्योंकि साड़े तलुकात सी गे पाकिस्तान दे विच मेरे नाल बच्चे पढ़ दे रहे हैं जिड़े की भलायत तो मैं उन्ना दे जरीए और ट्रैक टू एक किसम दा की चलो तुसी रिकार्ड नहीं पेज सकते सरकारी तो और ते नहीं पेज सकते तो सानु एन्ना दो फोटो कापी करा के दे दो सो उन्ना ने सारा एह तर्टाली वॉल्यूम बन दे है काफी बड़ा और इन्ना ने फिर फोटो कापी करके साल डेट साल पहला है मैंनों पेज दे सी फिर मैं क्योंकि ए एह रिकार्ड जड़ा है एह मेरा नहीं है ये पंझाब दे लोकानी इमानत है तो आज जड़ा मैं तमाम जड़े तर्तारी दे तर्तारी वालियूम सी गए इस पीकर विदानसभा नो उनना दे हवाले कीते है और मैं समझ दाएं कि जड़ा ला थोड़ा हिस्सा सी की पंजाब दी राजनीती किस किसम दी हंदी सी पंजाब जड़े साधे लीडर सी हो किस किसम दे हंदे सी ता शायद जिदो तुसी इना वर कैनों फरोड़ोंगे ता एक जाए ये पता चलेगा कि जिन्ना ने पाकستان बनाया हू जड़े मुसलिम लीग पार्टी सी काइद राजम मुfa जणा दे काइद सन पंजाब दी एक सो सतर मेंबर असेइम्ली चौ वंुमुम लीग दे सिर्फ दो ही मेंबर सी हरानी हैसकल दी है कि जिन्ना ने पाकिस्तान दी हवास चकी अलिगड मुस्लिम यूनिवर्सिटी बिहार ते यूपी ते जड़े जमीदार सी नवाब जादे सी तलुकदार सी जड़े की ज़हर है यूपी ते बिहार चे माइनौरिटी सी गे यह अपने अपनों महफूज नहीं समझ दे सी गे तब जिन्ना ने पाकिस्तान बनाया बनव है कि पंजाब असेंबली दे विच महज दो दी जड़ी होना दी गिन्टी सी उन्हादा एक सो सतर दे विच्छों और इते पंजाब दी बांड होगी बिलकुल और क्योंकि जड़े पंजाब दे चीफ मिनिस्टर सी उन्हादा ना सी खिजर हयात टिवाना साब ओ शापूर उन्हादा जिला सी और उन्हादा ने ए जिदो तुसी फरोड़ों के पन्ने था उन्हादा ने एसेंबली दे विच एक बियान देता कि पाकिस्तान ओवर माई डेड बाडी मेरी लाश ते बनूगा सानू पाकिस्तान दी जरूरत नहीं है इते पंजाब दे विच मुसलमान दी अबादी पैंट फीसद सी तो इते ता इन्हादा नो किसे दा डर नी सी गा इन्हादा नो लोड भी नी सी और पता नी सानू की पड़ाया जन्दा है यह उन्हादा नो की पड़ाया जन्दा है पर जिदो मैं अपने माँ बाप तो अपने दादे दादी तो कलना सुन द है तब पंजाब दे विच बड़ा अमन चैन सी बड़ा पाईचारा सी मुसल्मान बहुत चंगे लोग सी और पंजाब दे लोग एचांदेनी सी और शायद थोड़े सुनन ना ले नू ए सुनके बड़ी हरानी होएगी कि उन्नीस सो संताली तक पंजाब दे विच किदे भी नसली बिना थे किदे कोई फसाद नहीं हो ऐसी किदे कम्यूनल डाइटिंग नहीं होई तुसी भी राइदी ती ना लबे समय तो जुड़े रहे हूं कि समय नहीं कि अगर पंजाब दू निशना बनाया गया अगर पंजाब दी बंड कीती ग जोड़ोंगे ता मुस्लिम लीग दी जड़ी मंगसी की हिंदुस्तान दे मगरब दे मश्रक दे विच एस ते वेस्ट एक ऐसा खिता है जिते मुस्लमाना दी बहुत ज्यादा मजारिटी है और इस मजारिटी नो अड़ रियास्त या अड़ मुल्क जड़ाय इदेच काइम होया जाव है और क्योंकि पनिजाब दे विच बलूचिस्तान दे विच नोर्थवेस्ट फ्रांट creation दे विच सिंद दे विच मुस्लमाना दी तकरीबन nah नौर्थवेस्ट फरंट्ये जा शएन नब्वे परसेंट ओना दी अबादी सी और उत्थे भी फ्रंटियर दे विच भी मुस्लिम लीग दा राज नी सी उत्थे ओ खान अब्दुल गफार खान उन्ना दी पार्टी सी जिन्नों फ्रंटियर गांदी कहने सी सिंद्ध दे विच भी 90% मुसल्मान अबादी सी पर क्योंकि यह थे अबादी लेकिया है हूँ इस रिकार्ड दे विच की की चीजां अगर कलनों कुई सर्च करे जाए इसनों पढ़ना दी चार रखे तक की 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 कुछ दे विच शामल है यह ता दस सालाना पंजाब दा इतिहास है और और असेम्बली दे विच किस किसम ने मते लें दे गए इक ता मता तो नहीं मिलूगा जिड़ा जिस्ते सारे अमले ने वोट पाई की पंजाब दी तकसीम हो जाए तो नहीं भी मिलूगा की जड़े चार क्रिश्चन मेंबर सी अमले चार क्रिश्चन अमले भी उन दे सी पंजाब चाहूं वो चार दे चार जड़े है उनना ने आप्शन मेले नो वो पाकिस्तान चले गए जड़े पहले इंडिया दे पंजाब दे जड़े चीफ सेक्टरी बने उन्हा दे फादर इन लौ उन्हा दे सौरा साब ओ स्पीकर उन्दे सी पंजाब दे सेमली दे ता इक बड़ा एक क्रूशल दौर सी दस साल दा पॉलिटिक्स दा पहली बारी पंजाब दे वेचे वोटा नाल MLA चुणे गए पहली बार मिनिस्टर बने चौदरी छोटू राम दिया सारी यां स्पीचेज डिबेट चौदरी छोटू राम दे सारी लेजिस्लेशन है दे जड़ जोएगी किमिक हौली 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 पंजाब दे हलात जड़े है इना चे कम्यूनल पॉलिटिक्स हाई एद इच तो नो दर्ज में लूगा एक पंजाब दे खजाना मंतरी हुंदे सी दस साल रहे और कि मैं किस तरह ड़ेड़ी मैं समझ दे हैं की सरमनोहरलाल उनने दस बजट पंजाब दे पेश कीते हैं और पंजाब दी जड़ी सी एकॉनमी सी उदे सब तो ज़्यादा था जड़ा लैंड रेविन्यू जिन्हों मामला केंदे है सब तो वड़ी इंकम उदो आज जी एस्टी या वैट या ए चीज़ा था नहीं हुनिया सी दूजी वड़ी आमदन जड़ी पंजाब नहुनी सी जंगलात तो हुनी सी जं सुबा सी आपस चपाई चारा तलकात कैसे संग एक दूजे नू बोलन दा सलीका ते तरीका की सी सो जेड़े लोग हिस्ट्री विछ दिल्चस्पी रख दे है उनना वस्तित है बहुत वड़ा खा जाना है और मैं ये भी दसना जाना है कि जिनना कॉमा नू आवदा पिछा आदनी उननों फिर अपना अग्दा भी ने से दिसता तो असी कित्थों चले सी और असी कित्थे जाना है ए दोवें चीजां कौम जड़ी है उन्हों याद जरूर होनी है चाहिए है तो एक कमी सी अज सतर सालों गुजरे है संतर साल बाद साड़ा रिकार्ड पूरा हो गया मैंने इस काल दी खुशी है तुसरी रिकार्ड पंजाब बंगोगी पंजाब तो एक वकरा हर्याना सुब्वा भी बन गया तुसे अरिकार्ड तुसी गर्ल कर रेसी के ओधर भी प Éजंदी तेयरी है जी मैं हर्याना स्पीकर साब तो टाइम लाके और मैं पन्जाब नहीं क क्योंकि हरयाना साथा successor state है, साथा छोटा परा है तो वड़े परा नो कोई छीज मिल जाएğ तो छोटे नो ना मिले तो यह तो जाती होएगी सो हरयानीदी assembly नो भी recording डेना है पंजाब university नो भी देना है قार्टिशन museum नो भी cannot be क्योंकि देखो ये ग्यान होना है ये आवदे को डे नहीं रखना ग्यान ता हमेशा हो आ कोशिश करी दिए कि ये नूं तकसीम किता आब लबे सी पाईचारा किस किसम दा सी किस किसम नी आकला सी सब सब कुछ सिखन नो मिलदा और बंदा पढ़के लिखके सिखके अगे वात रहा था इतिहास अगर दो वाद दा त्यास फ्रोली एता कई मुटां दी वड़ होई वन्ट तो बाद कई मुलक कठे भी होई तक इस एक सुसतर चो दो सी तो टी समय दे होगे अगर वांड होई था कि ए जड़ी पंजाब दे मिचे लकीर खिची गई है कि ये लकीर मिट सकती है इस तो नहीं मिटाया जा सकता एक पंजाबी दा जो से छोटे होंदे सी गीत चलदा सी शायद पाकिस्तानी गीती होगे नूर विक्दा सजन मिल जावे खरीद लामे जिंद वेच के जे कि ते पंजाब कठा होगे जे लकीर मिट दी होगे ता सी ता पंजाब पे पंजाबिये ते एड़े आशिक हैं कि जान वेच के भी जे कठे होगे तो बड़ी बड़ी गाल होगी पर मैं नू लगदा है एक कठे हो पास से ज्यादा है दूसरे पास से काटा है क्योंकि ओ समझ दे है कि बड़ी बड़ी जद्दो जए दे विच्छो उननों पाकिस्तान लब्या है ते ओ फिर कठे होना नहीं चाहूंदे पर मैं आजकल सोशल मीडिया ते यूट्यूब ते फेस्बुक ते देखते हैं मैंनों इसकल दी हरानी मिन दिया कि बड़ा बड़ा तबका उत्थे भी है जेडा की कठा होना चाहूंदा है हूं यह ता पता नहीं जिन्दगी किन्नी है काश रब करेगी साड़े जियोंदे जी एक कठे हो जान पर जे ना भी होन क्योंकि एक जड़दे दो तने हैं कट्टू कट आपसी पाईचारे अमन चैन ना खुलूस ना दरह सकीए यह जरूर ख्वाइश है काश पंजाब फिर तो कठा हो जाए विचली जड़ी लकीर खिची गई है संताई देवेच काश ओ मिट जावे बेशक के लकीर ता मिटे या ना मिटे पर एक वार ओ वांट तो पहला दा जड़ा पंजाब सी उस पंजाब ना जुड़िया इतिहास दा उसनेरी पन्ना और रिकार्ड पंजाब यानि के हुंदे पंजाब देवेच जरूर लेया इने सार मानपरी से में बादल ताकि लिड़ियां ऑनवाली नसला ने उप जड़ा इतिहास है उसनों फरोल के देख सकंड के पंजाब किनाक अमीर विरसेदा मालकसी और इस पंजाब ने किस तरह दी चड़त और किस तरह दे उस तो बाद दे हलात वेखेने नपिंदर सिंग्बार नियूज एकरि पंजाब चंडिगर